नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24, मैं हूं श्रेया आपके साथ। 2025 के विधानसभा चुनाव को लेकर जहां JDU काफी ज्यादा सक्रिय हो गई है, इसके साथ साथ वो आगे कयासें लगाई जा रही थी कि BJP के साथ वो समांतर सीटों में उतरेंगी और विधानसभा चुनाव में इसको लेकर JDU अभी से ही तैयारी करना शुरू कर दी है। हम आपको बता दें कि JDU के प्रवक्ता, JDU के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने बड़े बयान दिए। उन्होंने ये भी कहा कि हम ना कभी छोटे थे और ना ही रहेंगे। इसके साथ साथ उन्होंने 2025 के विधानसभा का मिशन प्लान जो है वो अपने बयान में जारी किया है और काफी बड़े बात जो है उन्होंने सामने रखा। क्या कुछ है JDU का 2025 का मिशन प्लान, इस वीडियो में आपके बीच साझा करेंगे। एक एक करके सभी मुद्दों पर बात करेंगे, जानने के लिए बने रहिएगा हम हम इस वीडियो में अंत तक। 2025 विधानसभा चुनाव में JDU और BJP बराबर सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इसको लेकर JDU ने अभी से ही तैयारी शुरू कर दी है। लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन के आधार पर पार्टी ने यह दावा करना शुरू कर दिया है कि सोमवार को पटना में JDU का संगठनिक बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में कार्यकर्ताओं की तैयारी करने का निर्देश दिया गया है। JDU के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने का जानना चाहा कि क्या लोकसभा की इस विधानसभा चुनाव में JDU गठबंधन में कम सीटों स्वीकार करेगी। तो जैसा कि लोगों के बीच में मन में ये सवाल उठ रहा था, तो इस सवाल पर उमेश कुशवाहा ने कहा कि JDU कभी भी गठबंधन में छोटा भाई नहीं रहा है। 2019 में लोकसभा चुनाव में भी JDU और BJP 17-17 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। हम एक सीट किशनगंज से हार गए थे। उमेश कुशवाहा ने आगे कहा कि 2024 के लोकसभा चुनाव में BJP ने एक सीट कम पर सहमति केवल इसलिए बनी थी कि इस बार गठबंधन में जीतन राम मांझी और चिराग पासवान भी शामिल होंगे। इसके बाद भी हमारा स्ट्राइक रेट जो है वो क्या कह रहा था, इससे भी छिपा नहीं है, किसी से भी छिपा नहीं है। हमने इस मामले पर BJP के नेता से भी राय जाननी चाहिए, लेकिन प्रदेश उपाध्यक्ष ने बोलने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि ये केंद्रीय नेतृत्व का मामला है, हमारा बोलना ठीक नहीं होगा। हम बड़े भाई थे और इस बार भी बड़े भाई ही रहेंगे। हालांकि सीट शेयरिंग और फॉर्मूला क्या होगा इस पर तो गठबंधन में कौन सी पार्टी कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगी इस पर निर्णय होना भी अभी बाकी है, लेकिन JDU के नेता अब खुलकर इस मामले में बोलने लगे हैं। 2025 सीटों जीतने का रखा गया है लक्ष्य और टारगेट। जी हम आपको बता दें कि उमेश कुशवाहा ने कहा कि हमारा लक्ष्य 2025 में 225 सीट पर जीत दिलाना है। चिराग पासवान की पार्टी के तरफ से 50 सीट मांगने के दावे पर उन्होंने कहा कि एनडीए में इस सब बातों के लिए एक प्लेटफॉर्म है, फिलहाल उनके पास इस तरह की कोई जानकारी नहीं है। उन्होंने कहा कि हम लोग आपस में बैठकर इस सारे मामले में आसानी से सुलझा देंगे।
तीसरे नंबर की पार्टी का इतना बड़ा दावा क्यों है? पिछले चुनाव में तीसरे नंबर 44 पर सिमटी JDU आखिर क्यों विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी, जिसका 78 के बराबर सीटों पर चुनाव लड़ने का दावा की थी और करती है, इसका जवाब देते हुए उमेश कुशवाहा ने कहा कि बिहार में एक ही चेहरा है और वो है नीतीश कुमार और वह ही रहेगा। तो जैसा कि आपने सुना कि हमने तमाम मुद्दों पर बात की, जिस तरीके से उमेश कुशवाहा दावा कर रहे हैं कि इस पर वो बराबर सीटें लेंगे जितने बीजेपी ली है और विधानसभा 2025 के चुनाव में उभर कर आएंगे। इसके साथ उन्होंने नीतीश कुमार, चिराग पासवान और जीतन राम मांझी को लेकर भी बड़े बयान दी कि वो पिछली बार अगर 2024 के लोकसभा चुनाव में अगर वो माने थे एक कम सीट के लिए, तो वो इसलिए क्योंकि इस बार वो चाहते थे कि जीतन राम मांझी और चिराग पासवान जैसे नए चेहरे वापस से इस चुनाव में देखे जाएं। साथ ही साथ उन्होंने नीतीश कुमार से कहा कि वो सबसे बड़ा चेहरा थे और सबसे बड़ा चेहरा वही रहेंगे। इस पूरे मामले को लेकर JDU के 2025 के विधानसभा मिशन को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। तब तक ऐसे ही अपडेट्स और एक्सक्लूसिव खबरों के लिए आप देखते रहिए ek news 24। अगर आप हमें YouTube पे देख रहे हैं तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।